अस्सलामुअलैकुम। Exercise four point two start करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं पहले। If a plus b is equal to ten and a minus b is equal to six, then find the values of a square plus b square. तो ये जो a square plus b square है, इसके वैल्यूज़ वैल्यू हम फाइंड करते हैं। इसके दो मेथड्स हैं, दोनों मेथड्स इस वीडियो लेक्चर में मैं सिखाऊंगा। Uh, सबसे पहले एक डायरेक्ट मेथड है, जो हमारे पास एक फार्मूला होता है उसको हम डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। तो हमारे पास वो फार्मूला क्या है, फार्मूला मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, उस फार्मूले को हम डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। वो फार्मूला हमारे पास है a plus b whole square plus a minus b whole square is equal to two into a square plus b square. ये एक डायरेक्ट फार्मूला है, इसमें हम वैल्यूज पुट कर देते हैं क्योंकि हमारे पास a plus B की वैल्यू भी मौजूद है, a minus B की भी वैल्यू मौजूद है, तो हम इस इक्वेशन में पुट कर सकते हैं। तो डायरेक्टली हम ये वैल्यूज़ यहाँ पर डाल लेते हैं। देखें, a plus B की वैल्यू यहाँ पर डल जाएगी, a minus B की वैल्यू यहाँ पर डल जाएगी, और इस तरह ये हम फाइंड करने वाले हैं, तो ये हम आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो देख लें, a plus b is equal to what, a plus b is equal to ten, तो इसकी वैल्यू हमने पुट कर दी whole square plus a minus b की वैल्यू हमें गिवन है, वो क्या है, सिक्स, तो सिक्स इसकी वैल्यू अभी हमने पुट कर दी is equal to two into a square plus b square. तो ten square is equal to hundred और इस तरह six square is thirty six is equal to two times a square plus b square. अब हम इन दोनों को प्लस कर देंगे तो this is equal to one thirty six is equal to two into a square plus b square. तो ये टू यहाँ पर है, आ, ये दोनों साइड हम डिवाइड कर देंगे, तो टू यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो इधर भी डिवाइड कर देंगे, तो डिवाइड करने के बाद यहाँ पर ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर रह जाता है a square plus b square, और यहाँ पर टू और इसकी कटिंग हो जाती है, two one ज़र two, two six two six ज़र ट्वेल्व, वन टू एट ज़र सिक्सटीन, तो ये आ जाता है sixty eight. So a square plus b square is equal to sixty eight. तो ये है हमारा फाइनल आंसर, जो कि बहुत ही सिंपल मेथड है और ये सबसे आसान मेथड है। अब दूसरा मेथड मैं बता देता हूँ। अब दूसरा मेथड उस तरह से है कि अगर आपको ये फार्मूला याद नहीं है तो अब मेथड नंबर टू, Method method number two में यह है कि हमें गिवन है कि as a plus b is equal to ten, ये हमें गिवन है। A plus b is equal to ten ये हमें गिवन है। तो हमने क्या करना है, a plus B इन दोनों साइड का हमने क्या करना है, होल स्क्वायर लेना है। तो a plus b whole square is equal to ten square, ये दोनों साइड का हमने क्या किया, स्क्वायर लिया। दोनों साइड का जब स्क्वायर लिया तो अब हम स्क्वायर को एक्सपेंड कर देंगे। तो a plus b whole square formula याद होना चाहिए। तो ये फार्मूला क्या है, a square plus b square plus two into a b is equal to ten square, ये क्या आ जाता है वन हंड्रेड। तो इसको मैं इक्वेशन नंबर वन का नाम दे देता हूँ। इसी तरह as a minus b is equal to, ये भी हमें गिवन है, वो है सिक्स। तो उसी तरह हम यहाँ पर भी स्क्वायर ले लेंगे दोनों साइड का। तो जब दोनों साइड का स्क्वायर ले लेंगे तो इसको एक्सपेंड कर देंगे, a minus b whole square is equal to what, a square plus b square minus two into a into b is equal to six square से क्या आ जाता है थर्टी सिक्स। इसको मैं इक्वेशन नंबर टू का नाम दे देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, adding equation number one and equation number two, दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे। तो इक्वेशन नंबर वन में क्या है हमारे पास, ऊपर चेक करें, equation number one that is a square plus b square plus two into a into b is equal to one hundred, और इसके नीचे इक्वेशन नंबर टू लिख देता हूँ, a square plus b square minus two a b is equal to thirty six. अब इन दोनों को हम क्या करने वाले हैं, प्लस करने वाले हैं। इन दोनों को अब हम प्लस करते हैं। प्लस करने के बाद देखें प्लस टू ए बी और माइनस टू ए बी आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं। तो ये a square plus a square this is equal to two a square, और इस तरह b square plus b square two b square is equal to one hundred plus thirty six is one thirty six. तो यहाँ से टू कॉमन ले लें तो a square plus b square is equal to one thirty six. अब ये जो टू मल्टीप्लाई हो रहा है a square plus b square के साथ, वो डिवाइड हो जाएगा दूसरी साइड पे। तो this is equal to a square plus b square is equal to one thirty six divided by two. अब यहाँ पर कटिंग कर लें, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन यहाँ से रिमाइंडर आ जाएगा, सिक्सटीन बन जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन। तो ये आ जाता है a square plus b square is equal to sixty eight. तो दोनों मेथड से हमारा आंसर सेम आ रहा है, लेकिन पहला मेथड मैं प्रेफर करूंगा। अगर आपको वो फार्मूला याद है तो डायरेक्टली, क्योंकि a plus B की वैल्यू भी आपके पास है और a minus B की वैल्यूज भी आपके पास है, तो डायरेक्टली पुट करके आपके पास आंसर आ जाता है।